गुड मॉर्निंग आज से हमारी पुना ओनलाइन क्लासेज शुरू विए स्टार्ट हुई है हमने पहले तीन पाठ पढ़ लिये हैं अब हम पाठ चार पढ़ेंगे पाठ का नाम है सेतानी सेतान बालग पाठ का क्या नाम है सेतान बालग शिक्षन संकेत प्रस्तुत पार्टन बताया गया है कि किसी भी प्रकार की बदमासी या सेतानी प्राण गातक हो सकती है यानि हमें सेतानी इतनी भी नहीं कनी चाहिए जिससे किसी को नुकसान पहुँचे मौज मस्ति अच्छी बात है लेकिन मौज मस्ति के चक्कर में किसी भी प्रकार की लापरवाई आपके स्वें के लिए भी प्राणगातक हो सकती है इस अध्याय में एक ऐसे सैतान बालक की कहानी बताई गई है जो बाद में अपनी ही सैतानियों से जीवन बर के लिए एक कटू सबक सीखता है आईए उसके बारे में पढ़ेंगे उसको खुद को चोट लगती है फिर वो बाद में वो लड़का अच्छा सीधा या समझदा बन जाता है उसको सबक मिल जाता है सैतानियों का परीणाम बयानक हो सकता है कैसा हो सकता है? बयानक हो सकता है औरों की सैतानियों से सबक लेना चाहिए औरों की सैतानियों से क्या लेना चाहिए? सबक इस पार्ट में ऐसे ही एक सैतान बालक की कहानी है कैसे बालक की कहानी है इस पार्ट में सैतान बालक की जिसको बाद में अपनी सैतानियों से सबक मिलता है दिपावली के समय अजे के चेहरे पर छाई खुशी तो देखते ही बनती थी दिपावली उसका सबसे प्रिय त्योहार था दिपावली उसका क्या हम सबका भी प्रिय त्योहार है हम सब को इसमें मज़े आते हैं, पठा के जलाने, तरह-तरह की मिठाईया खाना, अच्छे-चे कपड़े पहनना, लाइट टे लगाना, दीपक लगाना, ये सब हमको ज़्यादा अच्छा लगता है, और होता भी क्यों न, उसे जलाने के लिए खूप सारे क्या मिले थे, पठ लेके आये थे उसके पापा, बम, अजे के मन में एक सैतानी उमड पड़ी, सैतानी उमडी, उसने दो-तीन बम उठाए, तता घर के पिछवाडे पहुच गया, यानि घर के पीछे की तरह पहुच गया, वहाँ पर कुछ छोटी-छोटी पुरानी मठकिया पड़ी थी, क्या रखा जमीन पर, उसे आगे लगा कर, उसे आग लगा कर, फुर्ती से उसने उपर, उसके उपर मठकी रख दी, अजे ने जमीन पर बम को रखा, और उस बम में आग लगा कर, फुर्ती से उसको पर क्या रख दी, मठकी, और खुद पीछे हट गया, धड़ाम से जोड़दा आवाज के साथ मटकी के टुकडे टुकडे हो गए अजे खुसी से तालिया बजाने लगा धमा के कारस ये जानने के लिए उसकी मम्मी पीछे से आई तो जमीन पर विखरे मटकी और बम के टुकडे देख कर वह समझ गई तो यह सब तुमारी सेतानी थी किसके सेतानी थी ये अजे की देखो अजे अच्छे बच्चे इस तरह के खतरना काम नहीं करते ये कौन बोल रहा है मम्मी बोल रही है किसको अजे को अगर मटकी का कोई टुकड़ा उड़ कर तुमें लग जाता तो क्या होता उसको लग जाती और खून बैने लगता चलो छोड़ो इसे और पढ़ाई कर लो आज हम यहां तक ही पढ़ेंगे इसमें एक सेतान बच्चे की कहानी है आपको मैंने पहले बताया है यहां तक ही पढ़ेंगे अब आपको होमवक में क्या करना है मैं बता देती हूँ होमवक में आपको सब्दार्थ करने है उपर लिखोगे पार्ट चार सब्दार्थ वन नमबर पे एक नमबर सचित यानी सावदान दूर नमबर प्रिय यानी प्यारा थ्री नमबर खूब यानी ज्यादा फोर्थ नमबर खतरनाग यानी हानिकारग फिप फूर्ती यानी तेजी 6 नमबर फॉरन यानि तुरन 7 नमबर सलामत यानि कुसल 8 नमबर चहरा यानि मुहू 9 नमबर उपचार यानि इलाज 10 नमबर नतीजा यानि परिणाम 11 लत्पत यानि भीगा हुआ 12 नमबर सबक यानि पार्ट सबक मिल गाया है ना पार कु सीखने के लिए कि ऐसी अरकत करने से बहुत कुछ हो सकता है उसको लग सकती है उसको जादा इस बार थोड़ी लगी जादा स्यता हमनी करोगे तो जादा लगेगी ओके आपको सबदार पलस आपको प्रश्ण ये सही उत्तर पर राइट का निशान लगाई ही लिखित पर है न ये भी हूंवक में करना है कर अजे ने फूर्ती से बम के उपर क्या रख दिया क्या रखा मटकी अजे का प्रियत्योहार कौन सा था दिपावली अच्छे बच्चे किस रखा काम नहीं करते खतरनाक काम नहीं करते फिर घ अजे ने बम कहां रखा अजे ने बम जमीन पे रखा क का उत्तर है थर नमर मटकी ख का उत्तर है दिपावली ग का उत्तर है खतरनाक और ग का उत्तर है जमीन आपको सब्दार्थ और सई विकल्ब पर राइट का निशान लगाईए ये दोनों आपको उम्वक में करना है ओके